नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय हिंद। स्वागत है आप सबका Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर और मैं चांदनी Mahendras तहे दिल से आप सबका स्वागत करती हूँ। और बज चुके हैं सुबह के साढ़े छह और आज है नाइन्थ ऑफ दिसंबर। तो जल्दी से जो है जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, एस्पायरेंट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, फटाफट सेशन को क्या कर देना है, शेयर कर देना है। और आप जहां जहां पे भी कनेक्टेड हैं सेशन को शेयर करते जाओ। हम शुरुआत करते हैं हमारे आज के हैशटैग से जो है I can I will and yes definitely you can you will. जल्दी से बता दो कि वॉइस ऑडिबल है, वीडियो क्लियर है, everything is okay, all set, सब कुछ सही है, येस और नो जल्दी से बता दो। तो फिर जो है अपने सेशन की शुरुआत करते हैं। Is everything okay? चलो तो सब कुछ सही है, जल्दी से बता दो, वॉइस ऑडिबल है, वीडियो क्लियर है, सब कुछ सही चल रहा है, येस और नो। जल्दी से देख लेते हैं कि हमारे साथ जो है कौन-कौन कनेक्ट हो चुका है। तो very good morning Bharti ma'am जो जुड़ चुकी हैं हमारे साथ, Shankar sir is here, Sharad sir is here, very good morning. Shashi Maurya हमारे साथ सबसे पहले जो है जुड़ गई थी, very good morning. Gayadhar Nayak, okay, very good morning to all of you. भाई मनीष सर हमारे साथ जुड़ गए हैं, संतोष सर तो इतनी ठंड में भी सुबह से जो है बिल्कुल कनेक्ट हो जाते हो, thank you very much to all of you. और जो है आज के इंपॉर्टेंट डे से शुरुआत करेंगे और आज जो है नाइन्थ ऑफ दिसंबर है और डेफिनेटली आज एक इंपॉर्टेंट डे है। तो हमारी लिस्ट के हिसाब से आज नाइन्थ ऑफ दिसंबर को जो इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किया जा रहा है वो कौन सा है भाई? अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस मनाया जा रहा है आज। इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे जो है सेलिब्रेट किया जा रहा है और नो करप्शन के बारे में जो है इमेज दिखा रहा है, जो सबसे बड़ी समस्या है, हमारे नहीं बहुत सारी कंट्रीज की ये समस्या है। भ्रष्टाचार विरोधी दिवस मनाया जा रहा है आज। अगर हम बात करें तो हाल ही में एक रिपोर्ट आई थी इंटरनेशनल करप्शन की, ठीक है ना, कि इंडिया में जो है कितना करप्शन है, तो इंडिया जो है कौन से रैंक पर था उस करप्शन परसेप्शन इंडेक्स रिपोर्ट में जो निकाली थी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा निकाली गई थी। तो जल्दी से बता दो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में इंडिया का रैंक कितना था 180 कंट्रीज में। तो अगर याद होगा तो जो रिपोर्ट आई थी करप्शन परसेप्शन की उसमें इंडिया का रैंक कितना था भाई? वेरी गुड मॉर्निंग, रैंक बताना है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में, भ्रष्टाचार में इंडिया का रैंक कितना था 180 कंट्रीज में से। कमेंट बॉक्स में मैं देख रही हूँ भाई, वेरी गुड किरण मैम कह रही हैं कि एट्थ था, ठीक है ना, ओके भी महाराणा, ओके सब जुड़ चुके हैं हमारे साथ। एट्थ पोजीशन पर था इंडिया जो था करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में, एट्थ पोजीशन पर था क्या कि और कोई रिपोर्ट थी वो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स वाली? बी महाराणा कह रहे हैं एट्थ रैंक था इंडिया का, ओके। अगर मैं बात करूं तो हाल ही में करप्शन परसेप्शन इंडेक्स की जो रिपोर्ट आई थी, बिल्कुल बिल्कुल अगर हम बात करें तो इंडिया कौन से रैंक पर था भाई? एट्थ पर था, ठीक है ना। टॉप किया था किसने? अफगानिस्तान ने, पक्का टॉप किया था किसने? अफगानिस्तान ने। नमस्ते राज सर, यस ठीक है ना। सबसे ज्यादा करप्शन की अगर मैं बात करूं तो बिल्कुल बिल्कुल अगर हम बात करें तो इंडिया का रैंक जो था वो एट्थ पोजीशन पर था। तो आज जो है अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस जो है वो सेलिब्रेट किया जा रहा है, इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे मनाया जा रहा है और नो टू करप्शन की बात की गई है। तो नाइन्थ दिसंबर इंपॉर्टेंट डे रहेगा। अब बात करते हैं करंट अफेयर एनालिसिस से। वेरी गुड मॉर्निंग रविचंद्रन। और करंट अफेयर एनालिसिस में एक दिन जो है पूरी की पूरी लिस्ट करा दूंगी कि इंडिया भाई कौन से रैंक पर है, किस कौन सी रिपोर्ट में, ठीक है ना। तो किस किस रिपोर्ट में कौन कौन से रैंक पर है इंडिया, तो वो रिपोर्ट करनी हमारे लिए बहुत जरूरी है। यस यस, ब्राइबरी में जो था इंडिया जो था वो था पोजीशन पर, ठीक है। और इसके अलावा करप्शन परसेप्शन रिपोर्ट जो थी, ठीक है, वो तो ब्राइबरी की रिपोर्ट थी, और करप्शन रिपोर्ट जो आई थी वो 180 कंट्रीज की आई थी, जिसमें इंडिया का रैंक जो है, जो जनवरी में रिपोर्ट आई थी उसमें कितने नंबर पर था इंडिया, 80 नंबर पर था, 80 नंबर पर था इंडिया, ठीक है, वो जो रिपोर्ट आई थी। और सबसे अच्छा परफॉर्म जिसने किया था, ठीक है, वो कौन कौन सी कंट्री थी भाई, डेनमार्क थी और न्यूजीलैंड की बात करें जिसने सबसे अच्छा परफॉर्म किया था, ठीक है ना। तो जो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स रिपोर्ट आई थी उसमें इंडिया का रैंक 180 कंट्रीज में 80 पर था। ये ब्राइबरी रिपोर्ट की बात की जा रही थी, ठीक है, जिसके बारे में आप बात कर रहे हो। यस ओके, चलो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आज के करंट अफेयर एनालिसिस से चालू करते हैं। तो prime minister Narendra Modi ji inaugurated construction work of Agra metro project in Agra Uttar Pradesh through video conferencing. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उत्तर प्रदेश के आगरा में आगरा मेट्रो परियोजना के निर्माण कार्य का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उद्घाटन कर दिया है। तो अब आगरा में भी जो है मेट्रो प्रोजेक्ट की शुरुआत, शिलान्यास कर दिया गया है, बिल्कुल उसका इनॉग्रेशन कर दिया गया है। तो हम देख रहे हैं कि कोलकाता मेट्रो प्रोजेक्ट हो गया, दिल्ली मेट्रो प्रोजेक्ट ऑलरेडी चलता है, अब किसके बारे में बात की गई है भाई, आगरा मेट्रो प्रोजेक्ट के बारे में बात की गई है। तो धीरे धीरे देश जो है वो आगे बढ़ रहा है। बिल्कुल आगरा जो है वहां पे बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं, बहुत ही जो है ब्यूटीफुल प्लेसेस है। इसके अलावा खूब सारी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स भी लोकेटेड है, जिस वजह से कहीं ना कहीं मेट्रो परियोजना शुरू करना जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी था। अगर हम बात करें इस पूरे के पूरे न्यूज के बारे में तो आगरा प्रोजेक्ट में दो कॉरिडोर्स बनाए जाएंगे और टोटल लेंथ जो इस मेट्रो प्रोजेक्ट का कहा गया है वो कितना कहा गया है, 29.4 किलोमीटर, ठीक है ना। अगर मैं बात करूं तो 2019 में ही जो है इसकी घोषणा की जा चुकी थी। ये जो प्रोजेक्ट की कॉस्ट आएगी टोटल अप्रोक्सीमेटली वो कहा गया है कि ये आएगी 8,379 करोड़ अप्रोक्सीमेटली, और पांच साल में इस प्रोजेक्ट को क्या किया जाने वाला है, कंप्लीट किए जाने वाला है, ठीक है। Uttar Pradesh metro rail corporation जो है उसने ये कहा है कि फर्स्ट फेज जो है वो दिसंबर 2022 तक क्या कर लेगा, कंप्लीट कर लेगा। तो फिलहाल में सिर्फ दो ही कॉरिडोर्स की बात हुई है, मतलब दो ही लाइंस जो है उसको शुरू किया जाएगा, एक ब्लू और एक रेड लाइन के बारे में बात की गई है। ये जो कॉरिडोर रहेगा, मतलब ये जो पूरा मेट्रो प्रोजेक्ट रहेगा, ये देखो टूरिस्ट अट्रैक्शंस और टूरिस्ट डेस्टिनेशंस को जो है वो पहले टारगेट करेगा, कनेक्ट करेगा ताजमहल, आगरा फोर्ट, सिकंदरा को Railway स्टेशन और बस स्टैंड से। मेन जो है वो टूरिज्म को अच्छा करना है और नो डाउट टूरिज्म जो रिपोर्ट में है इंडिया का स्थान बहुत पीछे रहता है, तो कहीं ना कहीं टूरिज्म को क्या करना है, बढ़ावा देना है, तो उनके लिए अच्छी फैसिलिटीज भी होनी चाहिए। तो अगर हम बात करें तो ये रिपोर्ट में आया है कि 60 लाख जो है पर्यटक आते हैं आगरा हर साल, ठीक है ना। आगरा जो है भाई बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस है, ताजमहल देखने के लिए बहुत लोग आते हैं और जिस वजह से ताजमहल जो है वो खराब भी होता जा रहा है। यमुना रिवर तो आप सबने देखी होगी, ठीक है ना। तो ईज ऑफ लिविंग के तहत लोगों के जीवन जीने की आसानी, टूरिस्ट जो आ रहे हैं उन्हें आसानी करने के लिए जो है ये पूरा का पूरा rapid transit system metro project जो है वो चालू किया जाएगा। कहां पर? आगरा में। इंपॉर्टेंट क्या क्या रहेगा? लेंथ इंपॉर्टेंट रहेगी, 29.4 किलोमीटर लेंथ रहेगी इस टोटल आगरा मेट्रो प्रोजेक्ट की। और जो है ये प्रोजेक्ट 5 साल में कंप्लीट करने की बात की गई है, जिसमें पहला फेज जो है वो दिसंबर 2022 तक कंप्लीट किया जाएगा। नेक्स्ट आ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ, लेकिन उससे पहले उत्तर प्रदेश में कौन कौन से इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व है उसे देख लेते हैं। तो Etawah lion safari, Chuka Pilibhit tiger reserve और दुधवा टाइगर रिजर्व, ये इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व हैं। कहाँ पर लोकेटेड है? यूपी में लोकेटेड है, जहां से क्वेश्चन बनते हैं। और एकलव्य स्पोर्ट्स स्टेडियम जो है वो यूपी में है, ध्यान रखना। इसके अलावा late Mohan Chaubey Pehelwan sports stadium, Pandit Madan Mohan Malviya sports stadium और बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट जिसे बीआईसी के नाम से भी जाना जाता है, ये भी कहाँ पर लोकेटेड है? यूपी में ही लोकेटेड है। तो बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट की अगर हम बात करें तो एफ वन रेसेस, ये सारी चीजें भी जो है यहाँ पर कंडक्ट कराई जाती हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट स्टेडियम है। सबसे ज्यादा बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट और एकलव्य स्पोर्ट्स स्टेडियम जो है इंपॉर्टेंट है। कहाँ पर लोकेटेड है? यूपी में लोकेटेड है। नेक्स्ट आ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो एक अवार्ड जो है वो मिला है इंडिया को, Indian Council of Agriculture Research जो आईसीएआर है उसे 2020 का King Bhumibol world soil award दिया गया है। किसके द्वारा? एफएओ के द्वारा, मतलब फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद दैट इज आईसीएआर ने 2020 के एफएओ के राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार क्या किया है? जीत लिया है। तो Indian Council of Agriculture Research को फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा एक अवार्ड दिया गया है जिसका नाम क्या है? King Bhumibol world soil day award. और वर्ल्ड सॉइल डे कब मनाया गया था? विश्व मृदा दिवस कब मनाया गया था भाई? 5 दिसंबर को मनाया गया था और उसी दिन जो है Indian Council of Agriculture Research को इस अवार्ड से नवाजा गया है। अगर हम थोड़ी सी इस अवार्ड के बारे में बात करें तो Indian Council of Agriculture Research New Delhi में लोकेटेड है, जिसे International King Bhumibol world soil day award दिया गया है। किसके द्वारा? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन हर साल ये अवार्ड देती है। और जितनी भी फूड एग्रीकल्चर से रिलेटेड संस्थाएं हैं सबका हेडक्वार्टर कहां पर है भाई? रोम, इटली में है। 5 दिसंबर को वर्ल्ड सॉइल डे मनाया गया, विश्व मृदा दिवस मनाया गया, उसी के उपलक्ष्य में आईसीएआर को ये अवार्ड दिया गया। किस लिए अवार्ड दिया गया? कि ये अवेयरनेस फैला रही है, इंपॉर्टेंस बता रही है हेल्दी सॉइल कि कितनी अच्छी मृदा होगी तो बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता को कैसे बचाया जा सकता है। इसके अलावा 2019 का जो वर्ल्ड सॉइल डे था उसकी थीम क्या थी?
Stop soil erosion save our future. और इस बार का जो 2020 का वर्ल्ड सॉइल डे था उसकी थीम क्या थी? Keep soil alive and protect soil biodiversity, उसकी थीम ये दी गई थी, ठीक है ना। अगर हम बात करें तो ये जो King Bhumibol world soil day award है इसकी शुरुआत 2018 में की गई थी और ये ऐसी संस्थाओं को दिया जाता है जो लोगों के बीच अवेयरनेस फैलाती हैं कि किस तरीके से मृदा सॉइल की बायोडाइवर्सिटी को बचाया जा सके। और ये जो अवार्ड है ये दिया जाता है किसके द्वारा भाई? किंगडम ऑफ थाईलैंड के द्वारा, ठीक है ना। थाईलैंड की सरकार जो है ये अवार्ड देती है। तो Indian Council of Agriculture Research को ये अवार्ड दिया गया है। इन्होंने एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया था Bhopal based Indian Institute of Soil Science के साथ मिलकर, जिसके लिए ये अवार्ड से ये लोग क्या किए गए हैं, नवाजे गए हैं, ठीक है। अगर हम बात करें तो Indian Council of Agriculture Research जो है ऑफिशियली ये अवार्ड जो है उसे दिया जाएगा। और हम बात करें तो जनवरी 2021 में बैंकॉक, बैंकॉक थाईलैंड में जो है ये अवार्ड इन्हें दिया जाएगा। और थाईलैंड की जो प्रिंसेस हैं महाचक्री श्रीधरन, उनके द्वारा ये अवार्ड दिया जाएगा जनवरी 2021 में, ठीक है। तो ऑफिशियली घोषणा की जा चुकी है और अवार्ड जो है प्रेजेंट किया जाएगा जनवरी 2021 में थाईलैंड बैंकॉक में जो है ये अवार्ड दिया जाएगा Indian Council of Agriculture Research को। नेक्स्ट आ रही है अगली न्यूज स्क्रीन पर और वो ये है, Center launches QRMP scheme for GST payers with turnover up to 5 crore. केंद्र ने 5 करोड़ रुपए तक के टर्नओवर वाले जीएसटी भुगतान करने वालों के लिए QRMP योजना की शुरुआत की है। तो सबसे पहली बात तो अगर हम बात करें जीएसटी की, जो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स है, जो बहुत सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस को हटाकर एक सिंगल टैक्स लॉन्च किया गया था। और जीएसटी की बात करें तो कब इसकी शुरुआत हुई थी भाई? 1 जुलाई 2017 में। तो फर्स्ट जुलाई को जीएसटी दिवस भी मनाया जाता है, goods and services tax day मनाया जाता है। इसके अलावा फर्स्ट जुलाई को अगर याद आ रहा होगा तो SBI का फाउंडेशन डे भी मनाया जाता है, SBI भी बना था फर्स्ट जुलाई 1955 में इंपीरियल बैंक को रिप्लेस करके। इसके अलावा फर्स्ट जुलाई को जो है नेशनल डॉक्टर्स डे मनाया जाता है, ठीक है ना, चिकित्सक दिवस जो है मनाया जाता है। और इसके अलावा फर्स्ट जुलाई को CA day, chartered accountant day भी मनाया जाता है। तो जीएसटी अपने आप में इंपॉर्टेंट जो है टैक्स रिफॉर्म रहा है, जिसकी शुरुआत की गई थी फर्स्ट जुलाई 2017 में। केंद्र सरकार ने यह कहा है कि ऐसे जीएसटी टैक्स पेयर जिनका सालाना टर्नओवर 5 करोड़ तक का है, ठीक है, टर्नओवर और प्रॉफिट की बात करें तो दोनों शब्दों में बहुत डिफरेंस होता है। अगर हम ये कह रहे हैं कि किसी कंपनी का टर्नओवर 5 करोड़ है तो क्या वो उसका प्रॉफिट कहा जाएगा, क्या वो उसका शुद्ध मुनाफा है? तो आंसर है नहीं। किसी भी कंपनी का टर्नओवर क्या कहलाती है, उसकी टोटल सेल्स कहलाती है, ठीक है। इसके अगर हम बात करें प्रॉफिट कब कमाएगी, जब उसका खर्च माइनस हो जाएगा, जब वो सबको सैलरी दे देगी, जो टैक्सेस पे कर देगी, फिर जो हाथ में बचेगा उसका एक्चुअल क्या बचेगा, शुद्ध मुनाफा बचेगा, प्रॉफिट बचेगा। यहाँ पे टर्नओवर की बात की गई है। तो ऐसे जीएसटी टैक्स पेयर्स जिनका टर्नओवर 5 करोड़ तक का है, उनके लिए सरकार ने क्यूआरएमपी स्कीम की शुरुआत की है। अब ये क्यूआरएमपी योजना क्या है उसके बारे में बात करते हैं। तो स्क्रीन पर देखो, ऐसे टैक्स पेयर जिनका सालाना टर्नओवर पांच करोड़ तक का है, ठीक है, प्रीसीडिंग पिछले फाइनेंशियल ईयर के बारे में बात की जा रही है, उनके लिए जो है ये क्यूआरएमपी स्कीम की शुरुआत की गई है। मतलब quarterly return of monthly payment करेंगे वो लोग। जीएसटी वो लोग फाइल कर पाएंगे, कैसे? क्वार्टरली जो है वो रिटर्न फाइल कर पाएंगे वो लोग, ठीक है ना। तो ये जो शुरुआत की गई है ये जनवरी मार्च क्वार्टर 2020-21 से इसकी शुरुआत की गई है। तो अगर हम बात करें तो वो लोग जो है क्वार्टरली रिटर्न मंथली पेमेंट कर पाएंगे क्यूआरएमपी स्कीम के तहत। तो क्वार्टरली फाइल कर पाएंगे वो लोग अपना क्या जीएसटी रिटर्न और मंथली जो है वो भी पे कर पाएंगे, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें तो ये जो है पूरी तरीके से इफेक्टिव हो जाएगा एक जनवरी 2021 से, ठीक है ना। तो जीएसटी पेमेंट्स वो हर महीने भी कर पाएंगे चालान के थ्रू। तो फर्स्ट जनवरी 2021 से पूरी तरीके से इसको क्या कर दिया जाएगा, इफेक्टिव कर दिया जाएगा। बहुत सारी एसएमएस फैसिलिटीज की शुरुआत भी कर दी गई है जिससे वो लोग जो हैं अपना फाइल कर पाएंगे जीएसटी रिटर्न एसएमएस के थ्रू भी। नेक्स्ट आ रही है अगली न्यूज स्क्रीन पर, लेकिन उससे पहले अगर हम बात करें तो ध्यान रखना central board of indirect taxes and customs, ठीक है, CBIC, central board of indirect taxes and custom जो जीएसटी इसके अंडर काम करता है, central board of indirect taxes and customs के अंडर इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, न्यू दिल्ली में। और ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी मिनिस्ट्री, पेरेंट मिनिस्ट्री कौन है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, और चेयरमैन कौन है, अजीत कुमार जी हैं। अगर मैं बात करूं सीबीडीटी की, तो सीबीडीटी क्या है, central board of direct taxes है, जिसके जो चेयरमैन है वो प्रमोद मोदी जी हैं, ठीक है ना। और ये क्या है, सीबीआईसी है, central board of indirect taxes and custom है। तो जीएसटी जो है एक तरीके का इनडायरेक्ट टैक्सेस को हटाकर सिंगल टैक्स सिस्टम लाया गया, तो नो डाउट सीबीआईसी इंपॉर्टेंट रहेगा, जिसके चेयरमैन कौन है, अजीत कुमार जी हैं। नेक्स्ट आ रही है अगली न्यूज स्क्रीन पर, Sri Lanka to host Asia Cup in 2021 while Pakistan gets hosting right for 2022 edition. Sri Lanka 2021 का एशिया कप जो है उसकी क्या करने वाला है, मेजबानी करेगा, जबकि पाकिस्तान जो है अब 2022 संस्करण की क्या करेगा, मेजबानी करेगा। तो अगर हम बात करें इस एशिया कप की, तो एशिया कप जो है लास्ट हुआ था कब, 2018 में। होना कब था, 2020 में, लेकिन कोविड की वजह से क्या हो गया, ये टल गया एशिया कप। अब जो एशिया कप होना था 2020 का, वो तो होना था कहां पर, पाकिस्तान में, लेकिन अब जो है ये डिसीजन लिया गया है पाकिस्तान की जो क्रिकेट बोर्ड है उसके द्वारा कि पाकिस्तान जो है वो 2022 में होस्ट करेगा एशिया कप को। और अगर मैं बात करूं तो श्रीलंका जो है वो कब होस्ट करेगा, 2021 का, मतलब अगला वाला जो एशिया कप है वो होस्ट करेगा कौन, श्रीलंका। मुझे एक बात बताओ, 2018 का जो एशिया कप हुआ था लास्ट, उसे जीता कौन था और ये एशिया कप हुआ कहां पर था? 2018 वाला एशिया कप जो लास्ट हुआ था उसमें जीता कौन था, कौन सी टीम जीती थी और इसके अलावा ये हुआ कहां पर था? तो कमेंट बॉक्स में फटाफट बता दो। ओके ठीक है जनार्दन सर, बिल्कुल बिल्कुल।
चलो आकांक्षा मैम ने बता दिया है कि इंडिया जो है वो जीत गया था 2018 का एशिया कप। हुआ कहाँ पर था? हुआ कहाँ पर था ये? बहुत बढ़िया, वेरी गुड, यस, जल्दी से बता दो। जासीन हमारे साथ जुड़े हुए हैं, Parshuram Singh, very good. Akanksha ma'am ने बता दिया भाई 2018 का कहाँ पर हुआ था? यूएई में हुआ था, ठीक है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में हुआ था, यूएई में हुआ था। और जीता कौन था भाई? इंडिया जीता था, ठीक है ना। जीता कौन था भाई? इंडिया जीता था, बहुत बढ़िया। अगर हम बात करें कि ये कहा गया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मीटिंग में, और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सीईओ कौन है? वसीम खान है, कि श्रीलंका जो है 2021 जून में एशिया कप को होस्ट करेगा और पाकिस्तान जो है वो होस्ट करेगा कब? 2022 में जो है होस्ट करेगा एशिया कप को। नेक्स्ट आ रही है अगली news, Sergio Perez win Sakhir Grand Prix 2020। Sergio Perez ने साखिर ग्रैंड प्री 2020 जीत लिया है। तो ये फॉर्मूला वन रेस के बारे में बात हो रही है, एफ वन रेस के बारे में बात हो रही है, और साखिर ग्रैंड प्री जो है वो जीत लिया है किसने? सर्जियो पेरेज ने, ठीक है ना। सर्जियो पेरेज ने जो है साखिर ग्रैंड प्री जीती है। अब ये कहाँ से बिलोंग करते हैं इसके बारे में बात करते हैं। तो सर्जियो पेरेज जो मेक्सिको के रेसर हैं, ठीक है, जो बी डब्ल्यू टी मर्सिडीज चलाते हैं, इन्होंने 2020 का साखिर ग्रैंड प्री जीता है जो बहरीन इंटरनेशनल सर्किट में हुआ था। तो साखिर जगह है कहाँ पर? बहरीन में, ठीक है ना। तो साखिर ग्रैंड प्री जीत लिया है किसने? सर्जियो पेरेज ने। तो बहुत सारे ग्रैंड प्री हम देख चुके हैं, Turkish Grand Prix, British Grand Prix, ठीक है ना। तो इसकी लिस्ट भी जो है एक बार करवाई थी, एक बार लास्ट में, और जो दो बचे हुए हैं एफ वन फॉर्मूला रेसेस हैं, अगर वो हो जाएंगी तो पूरी की पूरी लिस्ट क्या कर लेंगे, एक बार में पूरी लिस्ट हम देख लेंगे। तो ध्यान रखना है कि सर्जियो पेरेज जो है वो कहाँ से बिलोंग करते हैं? मेक्सिको से बिलोंग करते हैं, जिन्होंने साखिर ग्रैंड प्री जीता है बहरीन में। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगली न्यूज की तरफ, Jehan Daruvala becomes first Indian to win Formula two race. Jehan Daruvala पहले भारतीय बन गए हैं जिन्होंने फॉर्मूला टू रेस जो है वो जीती है, ठीक है ना। तो फॉर्मूला टू रेस जो है ये भी कंडक्ट की गई थी बहरीन में ही, और इंडियन जो है फर्स्ट इंडियन जिन्होंने फॉर्मूला टू रेस जीत ली है, ठीक है, वो जो थे सर्जियो पेरेज, उन्होंने फॉर्मूला वन रेस जीती थी, एफ वन थी, ये है फॉर्मूला टू रेस, ठीक है। तो वो बन गए हैं कौन? जहान दारूवाला। अगर मैं बात करूं तो जहान दारूवाला जो है वो फर्स्ट इंडियन बन गए हैं जिन्होंने फॉर्मूला टू रेस जीती है 2020 के साखिर ग्रैंड प्री में, ठीक है। अगर हम बात करें तो ये जो फाइनल रेस थी फॉर्मूला टू सीजन की, इसमें बाईस वर्षीय जहान दारूवाला जो थे, जो चलाते हैं क्या, रेड बुल जूनियर टीम को बिलोंग करते हैं, ठीक है, और जो है कंपीट किया था जिन्होंने कालिन मोटर स्पोर्ट के साथ, इन्होंने ये जो है फॉर्मूला टू सीजन जीत लिया है साखिर ग्रैंड प्री का। अच्छा, इनको जो है टफ कंपटीशन दिया किसने था? इनको जो है टफ कंपटीशन दिया था भाई देखो तो माइकल शुमाकर जो है उनके बेटे माइक शूमाकर जो हैं, ठीक है ना, तो वो overall F two champion of the season बने जरूर हैं, लेकिन ये जो है फर्स्ट इंडियन रहे हैं जिन्होंने फॉर्मूला टू रेस जो है जीत ली है साखिर ग्रैंड प्री की। ठीक है, तो ध्यान रखना है जहान दारूवाला ने फॉर्मूला टू रेस जीती है साखिर ग्रैंड प्री की और सर्जियो पेरेज ने फॉर्मूला वन रेस जीती है साखिर ग्रैंड प्री की। तो बिल्कुल माइकल शूमाकर जो है उनका बेटा भी लगा हुआ है भाई, माइक शूमाकर जो है, ठीक है, वो भी जो है फॉर्मूला वन रेसेस और फॉर्मूला टू रेसेस में क्या करने लग गया, पार्टिसिपेट करने लग गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं तो एक ऑबिचुरी की न्यूज आ रही है। Narendra Singh Kapany, father of fibre optics, passes away at 94। Fibre fibre optics के जनक नरेंद्र सिंह कपानी जी का 94 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। तो नरेंद्र सिंह कपानी जी को फादर ऑफ फाइबर ऑप्टिक्स कहा जाता है और इसके अलावा इन्हें बहुत सारे अवार्ड से भी नवाजा गया है। फाइबर ऑप्टिक्स की बात करें तो जो इंटरनेट की स्पीड को बहुत तेज कर दिया है जिसने, वो फाइबर ऑप्टिक्स की एक ऐसी टेक्नोलॉजी रही है। अभी तक हम बात करें तो कॉपर केबल्स का इस्तेमाल करते थे, अभी भी बहुत सारी जगह जो है फाइबर ऑप्टिक्स नेटवर्क नहीं बनाए गए हैं, नहीं बिछाए गए हैं, लेकिन इससे जो है इंटरनेट की स्पीड को बहुत तेजी मिली है। तो नरेंद्र सिंह कपानी जी जिन्हें फाइबर ऑप्टिक्स के जनक कहा जाता है, उनका हाल ही में क्या हो गया है, निधन हो गया है। 1956 की अगर हम बात करें तो 1956 में कपानी जी ही थे जो ये शब्द लेकर आए थे, कौन सा, फाइबर ऑप्टिक्स नाम का। ठीक है, ये शब्द लेकर आए थे फाइबर ऑप्टिक्स नाम का। इन्हें फादर ऑफ फाइबर ऑप्टिक्स कहा जाता है और ये अनसंग हीरो है और इन्हें फॉर्च्यून का बिजनेसमैन ऑफ द सेंचुरी का अवार्ड भी दिया जा चुका है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है ये रिनाउंड एक सिख है वर्ल्ड में, जिन्होंने जो है ये फाउंडिंग चेयरमैन भी रहे हैं सिख फाउंडेशन के और बहुत सारे अवार्ड्स इन्होंने जीते हैं और फाइबर ऑप्टिक्स नाम का शब्द भी इन्होंने ही कॉइन किया था 1956 में। नेक्स्ट आ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। S J V N limited, a P S U under Ministry of Power has entered with an M O U with Indian Renewable Energy Development Agency, that is I R E D A. A P S U under Ministry of New and Renewable Energy will provide its services to S J V N for green energy products. विद्युत मंत्रालय के तहत आने वाली सार्वजनिक उपक्रम एसजेवीएन ने भारतीय अक्षय ऊर्जा विकास संस्था लिमिटेड दैट इज IREDA के साथ एक सहमति ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसमें हरित ऊर्जा परियोजनाओं के लिए जो है एसजेवीएन को अपनी सेवाएं क्या की जाएंगी, प्रदान की जाएंगी। अब जो है इंपॉर्टेंट क्या है कि एसजेवीएन, ठीक है, जो एक पीएसयू है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंदर काम करती है, इसने MOU memorandum of understanding sign किया है किसके साथ, IREDA के साथ जो है एमओयू साइन किया है। और ये क्या है, Indian renewable energy development agency के साथ, जिसमें दोनों मिलकर जो है ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट्स क्या करेंगी, उसकी शुरुआत करेंगी और ग्रीनरी को बढ़ाने की बात करेंगी, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन के बारे में बात करेंगी और रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ बढ़ेंगी। ठीक है, अगर मैं बात करूं तो इस न्यूज के बारे में और थोड़ी सी, तो अगर हम बात करें एसजीवीएन की, ठीक है, एसजीवीएन की, तो ये जो है लोकेटेड है कहाँ पर, शिमला हिमाचल प्रदेश में लोकेटेड है। ये एक संस्था है जिसके सीएमडी कौन है? एनएल शर्मा जी। और Indian renewable energy development agency IREDA, ये एक इंपॉर्टेंट जो है एजेंसी है हमारे देश की, न्यू दिल्ली में लोकेटेड है, जो रिन्यूएबल मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है, जिसके अध्यक्ष कौन है? प्रदीप कुमार दास जी। तो इन दोनों ने मिलकर एक अग्रीमेंट पे साइन किया है जिसमें दोनों की दोनों रिन्यूएबल एनर्जी के लिए काम करने वाली हैं। इंडिया का टारगेट है कि 175 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो क्रिएट करनी है कब तक? 2022 तक, जिसमें सोलर एनर्जी के थ्रू जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करनी है, विंड एनर्जी के थ्रू कितनी करनी है, हाइड्रो एनर्जी के थ्रू कितनी करनी है, इस पर जो है पूरा टारगेट बनाकर रखा है देश ने कि 175 गीगावाट की रिन्यूएबल एनर्जी जनरेट करनी है कब तक? 2022 तक। उसके तहत ही इस अग्रीमेंट पर क्या किया गया है? साइन किया गया है। नेक्स्ट आ रही है अगली न्यूज स्क्रीन पर 37 जनरल बॉडी की जो मीटिंग हुई है सेंट्रल जू अथॉरिटी की, जिसकी अध्यक्षता की यूनियन मिनिस्टर फॉर एनवायरमेंट ने, तो दो नए जूज जो हैं Rajgir zoo safari in Nalanda Bihar और शाहिद अशफाक उल्ला खान प्राणी उद्यान गोरखपुर यूपी, इसे जो है रिकॉग्निशन दिया गया है चिड़ियाघर का। ठीक है, तो केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण में जो है थर्टी सेवेंथ आम सभा में केंद्रीय पर्यावरण मंत्री की अध्यक्षता में दो नए चिड़ियाघर, बिहार के नालंदा में राजगीर चिड़ियाघर सफारी और उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में शहीद अशफाक उल्ला खान प्राणी उद्यालय जो है या फिर उद्यान की बात अगर हम करें तो उसे क्या दे दी गई है? मान्यता प्रदान कर दी गई है कि अब ये जो है नए दो जूज रहेंगे, नए दो चिड़ियाघर रहेंगे। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या क्या रहेगा कि राजगीर जू सफारी कहाँ पर लोकेटेड है? तो भाई नालंदा बिहार में लोकेटेड है। और शाहिद अशफाक उल्ला खान प्राणी उद्यान जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है? गोरखपुर यूपी में लोकेटेड है। तो इन दोनों को जो है नए जू का क्या मिल दिया है? दर्जा मिल गया है। तो दो नए चिड़ियाघर का दर्जा दिया गया है। अगर हम बात करें इस पूरी की पूरी न्यूज के बारे में तो शाहिद अशफाक उल्ला खान प्राणी उद्यान ध्यान रखना कहाँ पर लोकेटेड है? गोरखपुर में लोकेटेड है, यूपी में लोकेटेड है। और अगर हम बात करें किसके बारे में, राजगीर जू सफारी की, तो ये लोकेटेड है कहाँ पर भाई, कहाँ पर लोकेटेड है? बिल्कुल राजगीर जू सफारी नालंदा बिहार में लोकेटेड है। ठीक है, तो जो थर्टी सेवन जनरल बॉडी की मीटिंग हुई है सेंट्रल जू अथॉरिटी की, जिसकी अध्यक्षता की union minister for environment forest and climate change जो कौन है, प्रकाश जावड़ेकर जी, उनकी अध्यक्षता में ये मीटिंग हुई और इसमें ये क्या की गई है, घोषणा की गई है। सेंट्रल जू अथॉरिटी जो है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो काम करती है मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज के अंदर, जिसके अध्यक्ष कौन होते हैं? मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट होते हैं, मतलब प्रकाश जावड़ेकर जी ही हैं, और जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। तो सेंट्रल जू अथॉरिटी जो है वो काम करती है किसके अंदर? Ministry of environment forest and climate change के अंदर, जिसके चेयरपर्सन कौन रहते हैं? एनवायरमेंट मिनिस्टर ही रहते हैं, और जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है? न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। तो दो नए जूस को जो मान्यता दी गई है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आज की न्यूज़पेपर की कटिंग रही है, तो माउंट एवरेस्ट जो है नेपाल ने इसकी नई हाइट जो है अनाउंस कर दी है। ठीक है, तो नेपाल की अगर हम बात करें तो नेपाल ने नई हाइट अनाउंस की है किसकी? माउंट एवरेस्ट की। Member of Chinese surveying team आप देख सकते हो जो इसने इक्विपमेंट जो है डाला है और माउंट एवरेस्ट की नई हाइट जो है उसके बारे में घोषणा कर दी है। तो ये कहा गया है कि नई हाइट जो है माउंट एवरेस्ट की वो कितनी है? Eight thousand eight hundred and forty eight point eight six metre की बात की गई है, जो पहले कितनी थी? Eight thousand eight hundred and forty eight metre, मतलब पॉइंट एट सिक्स मीटर जो है वो इंक्रीज जो है ये कही गई है। ठीक है, तो मेजरमेंट जो है किया गया है सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा 1954 में मेजरमेंट किया गया था, जिसमें 8848 मीटर की बात की गई थी। जो अब नया फिगर आया है कि नेपाल ने नई हाइट जो है अनाउंस कर दी है 8848.86 मीटर। ठीक है ना, तो ये जो है ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज रहेगी। ठीक है, जो लोग भी SSC के एग्जामिनेशन दे रहे हो, चाहे बैंकिंग का चाहे Railway का एग्जामिनेशन दे रहे हो, ठीक है ना, तो ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज रहेगी कि नई हाइट जो है वो अनाउंस की गई है किसके द्वारा? नेपाल के द्वारा। ठीक, अगर हम बात करें तो बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें जो है वो कही गई हैं। नेपाल और चाइना ने जॉइंटली अनाउंस की है न्यू हाइट माउंट एवरेस्ट की। ठीक है, एक वर्चुअल सेरेमनी के थ्रू जो है इस हाइट को अनाउंस किया गया है। ठीक है, एवरेस्ट की अगर हम बात करें तो इसे ऑल्सो कहा जाता है सागर मठा नेपाल में, और माउंट कुलम्बा कहा जाता है इसे कहाँ पर? चाइना में। ठीक है, तो चाइना नेपाल की फ्रेंडशिप का ये एक इंपॉर्टेंट हिस्सा कहा जाता है। तो ये जो माउंटेन है माउंट एवरेस्ट, ये लाए करता है नेपाल और तिब्बत के बीच में। ये लाए करता है कहाँ पर? नेपाल और तिब्बत के बीच में। तो दोनों ने मिलकर जो है इसकी नई हाइट जो है उसे क्या किया है? घोषित किया है। तो न्यू हाइट जो है वो रिप्लेस कर देगी पुरानी वाली हाइट को, जो था 8848, अब कहलाएगी 8848.86 मीटर्स जो है वो कही जाएगी। ठीक है ना, तो ये जो है एक इंपॉर्टेंट न्यूज रहेगी। इसके अलावा आज जो है न्यूज़पेपर में क्या क्या इंपॉर्टेंट रहा है, तो जस्टिस बिंदल जो है वो नए चीफ जस्टिस बनाए गए हैं कहाँ के? जम्मू एंड कश्मीर के। तो जस्टिस राजेश बिंदल जी को अनाउंस किया गया है कि वो नए चीफ जस्टिस रहेंगे high court of Jammu and Kashmir और लद्दाख के ट्यूसडे से। ठीक है ना, तो ये जो है नाइन्थ ऑफ दिसंबर से अपनी ड्यूटी संभालेंगे। क्यों? क्योंकि रिटायर हो रहे थे कौन? रिटायरमेंट हो रहा है जस्टिस गीता मित्तल जी का। ठीक है, रिटायरमेंट हो रहा है जस्टिस गीता मित्तल जी का, जो चीफ जस्टिस थी जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख की। तो अब नए चीफ जस्टिस रहेंगे जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख के कौन? Justice Rajesh Bindal. Important news रहेगी एग्जामिनेशन के लिए। इसके अलावा जो है जो बिडेन बहुत सारे जो है नए नए अपॉइंटमेंट्स करते जा रहे हैं। तो रिटायर्ड जनरल लॉयड ऑस्टिन को इन्होंने बना दिया है क्या? डिफेंस सेक्रेटरी बना दिया है। ठीक है, तो जो बिडेन जो है उन्होंने लॉयड ऑस्टिन को अपने जो है यूएसए का क्या बना दिया है? डिफेंस सेक्रेटरी जो है वो नियुक्त कर दिया गया है। तो ये first African American Pentagon chief रहेंगे। डिफेंस सेक्रेटरी कौन रहेंगे? लॉयड ऑस्टिन रहेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो श्रीलंका जो है।
श्रीलंका जो है 300 मिलियन चाइनीज टायर फैक्ट्री के इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा है। ठीक है, श्रीलंका ने अनाउंस किया है कि सबसे पहली लार्ज स्केल चाइनीज इन्वेस्टमेंट जो है आ रहा है उनके देश में और मैन्युफैक्चरिंग की जा रही है 300 मिलियन डॉलर की टायर फैक्ट्री की, जो एक डीप सी पोर्ट की तरह काम करेगी। और ये जो है टायर फैक्ट्री आ रही है कहाँ पर? हम्बनतोता पोर्ट के पास में। ठीक है, कहाँ पर आ रही है? हम्बनतोता पोर्ट के पास में। तो भाई इंटरनेशनल रिलेशंस जो है देखने को मिल रहे हैं चाइना के साथ बाकी कंट्रीज के। ठीक है, तो हम्बनतोता पोर्ट के पास में श्रीलंका जो है उसने बात की है कि इन्वेस्टमेंट आ रहा है चाइनीज टायर फैक्ट्री का 300 मिलियन यूएस डॉलर जो है। ठीक है ना, तो लीज पर जो है ये फैक्ट्री हम्बनतोता पोर्ट के पास जो है लीज पर दी गई है चाइनीज कंपनी को 2017 से। तो अभी भी जो है डेप्ट में डूबा हुआ है श्रीलंका और टायर फैक्ट्री जो है फाइनली यहाँ पे क्या कर दी जाएगी, ओपन की जाएगी। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज रही है ये भी। इसके अलावा भाई नोबेल पुरस्कार जो है 10 दिसंबर को क्या होने हैं, वितरित होने थे, डिस्ट्रीब्यूट होने थे, क्योंकि 10 दिसंबर को क्या मनाया जाता है, मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है, ह्यूमन राइट्स डे मनाया जाता है। और इस बार जो नोबेल पुरस्कार है वो जितने भी विजेता हैं उन्हें घरों में ही रिसीव किए जाएंगे, क्योंकि किस वजह से, पैंडेमिक की वजह से, कोविड उन्नीस की वजह से। अगर हम बात करें नोबेल प्राइजेस की तो मुझे जल्दी से बता दो कमेंट बॉक्स में लिखकर कि नोबेल पुरस्कार जो है वो अल्फ्रेड नोबेल के याद में तो बनाए गए हैं, जो डायनामाइट के इन्वेंटर कहे जाते हैं। कितनी फील्ड्स में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं, कितने क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार जो है दिए जाते हैं, तो बिल्कुल जल्दी से बता दो कमेंट बॉक्स में लिखकर कितनी फील्ड्स में नोबेल पुरस्कार जो है दिए जाते हैं। मधुमय सर जल्दी से बता दो, अकबर अंसारी, शिवम सर, भारती मैम फटाफट बताओ, Janardan sir, Pal Anu very good morning, ठीक है ना, very good morning. Priya ma'am यहाँ से तो सब कुछ ओके लग रहा है, इज एवरीथिंग इज ओके है यहाँ से तो। केशव सर जल्दी से बता दो, वेरी गुड। नोबेल पुरस्कार जो है कितने क्षेत्रों में दिए जाते हैं भाई? छह फील्ड्स में दिए जाते हैं। कितने फील्ड्स में दिए जाते हैं? छह फील्ड्स में दिए जाते हैं। अच्छा, अगर हम बात करें शांति वाले नोबेल पुरस्कार की, ठीक है, पीस वाला जो नोबेल पुरस्कार होता है वो कहाँ पर दिया जाता है और कौन सी सोसाइटी देती है भाई? नॉर्वेजियन सोसाइटी देती है शांति वाला नोबेल पीस पुरस्कार, नॉर्वेजियन सोसाइटी देती है। नॉर्वे की कैपिटल कहाँ पर? ओस्लो में। और बाकी पांचों कैटेगरीज के जो नोबेल पुरस्कार हैं, बाकी पांचों कैटेगरीज के जो नोबेल पुरस्कार हैं, चाहे हम बात करें लिटरेचर की, साहित्य की, फिजिक्स की बात कर लें, केमिस्ट्री की बात कर लें, बायो या फिर मेडिसिन की बात कर लें, और इसके अलावा अगर हम बात कर लें किसके बारे में, जो पांचों कैटेगरीज हैं इकोनॉमिक्स के बारे में, ये पांचों के पांचों कैटेगरीज के नोबेल पुरस्कार जो है वो कौन सी सोसाइटी देती है भाई? स्वीडिश सोसाइटी देती है।
मतलब स्वीडन की कैपिटल स्टॉकहोम में दिए जाते हैं। ध्यान रखना, सिर्फ शांति वाला नोबेल पीस पुरस्कार नॉर्वेजियन सोसाइटी जो है वो देती है नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में। तो 10 दिसंबर को जो है नोबेल पुरस्कार क्या किए जाते हैं, वितरित किए जाते हैं। अनाउंसमेंट तो अक्टूबर में ही हो गई थी, लेकिन जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो टेंथ ऑफ दिसंबर को होता है, क्योंकि टेंथ ऑफ दिसंबर को मानव अधिकार दिवस मनाया जाएगा। कल ह्यूमन राइट्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। तो कोरोना की वजह से, कोविड की वजह से, पैंडेमिक की वजह से इस बार जो है नोबेल प्राइज विनर्स जो है उनको घरों में ही अवार्ड जो है वो पहुंचाया जाएगा। ठीक है, तो आप जो है स्क्रीन पर देख रहे हो किसको, एमनुअल कारपेंटियर को। ठीक है, एमनुअल कारपेंटियर को जो है आप स्क्रीन पर देख रहे हो। मुझे जल्दी से एक बात बता दो कि एमनुअल कारपेंटियर जो है इन्हें कौन सी फील्ड में नोबेल पुरस्कार जो है दिया गया है, जल्दी से बता दो। तो केमिस्ट्री में जो है इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया है भाई, जेनिफर डोडोना और एमनुअल कारपेंटियर। ठीक है ना, तो इन्हें जो है केमिस्ट्री में नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया है। तो आप स्क्रीन पर जो है एमनुअल कारपेंटियर को देख रहे हो। ठीक है, तो अब जो है नोबेल पुरस्कार इस बार के घरों में ही प्रोवाइड किए जाएंगे। ये जो है स्टॉकहोम और ओस्लो में जो सेरेमनीज होती थी वो जो है कैंसिल कर दी गई है और घरों में सबके पास जो है नोबेल पुरस्कार जो है पहुंच जाएंगे। ठीक है ना, तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आज जो है इतनी ही न्यूज रही थी। ये कुछ इंपॉर्टेंट बैचेस हैं जो हम आने वाले वेडनेसडे को स्टार्ट करने वाले हैं। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप mahendras डॉट ओ आर जी की वेबसाइट जो है उसे विजिट कर सकते हो। अपकमिंग बैचेस हैं नाइन्थ ऑफ दिसंबर आज जो है दो बैचेस की शुरुआत हो रही है, 3 से 5 IBPS PO clerk और 1 से 3 CGS CHSL की शुरुआत हो रही है। जल्दी से बता दो सब एमसीक्यू के लिए रेडी हो, येस और नो, रेडी हो कि नहीं, सब जल्दी से बता दो भाई। 200 से ज्यादा लोग जो हैं हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो सबके सब जो है कमेंट बॉक्स में आ जाने चाहिए और आंसर देने की शुरुआत करनी है भाई। चोरी चोरी चुपके चुपके सेशन देखने की नहीं होती है, ठीक है ना। कहाँ पे आ जाना है, कमेंट बॉक्स में, और आंसर देना स्टार्ट कर देना है। तो बिल्कुल सब लोग रेडी हो, जल्दी से बता दो। यस, ओके, दीपक सर जो है उन्होंने हाँ कह दी है, एवरीवन is ready. चलो पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। पहला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, 2020 का साखिर ग्रैंड प्री किसने जीता? Name the winner of 2020 grand prix. 2020 का साखिर ग्रैंड प्री जो है उसका पुरस्कार किसने जीता है, जल्दी से बता दो। ऑप्शन है Lance Stroll, Esteban Ocon, Lewis Hamilton या फिर सर्जियो पेरेज। 2020 का साखिर ग्रैंड प्री जो है वो किसने जीता है, फटाफट बता दो। तो बिल्कुल जो है आंसर आने लग गए हैं, दीपाली मैम का भी आंसर आ गया। और भाई किसने जीता है, सर्जियो पेरेज ने जीता है। किसने जीता है, सर्जियो पेरेज ने जीता है। कहां से बिलोंग करते थे ये कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओगे, अभी हमने किया था। सर्जियो पेरेज जो है उन्होंने 2020 का साखिर फॉर्मूला 1 ग्रैंड प्री जीता है। कहां से बिलोंग करते थे ये जो है लिखकर बताओगे कमेंट बॉक्स में, हमने अभी ही किया था तो बिल्कुल जो है दिमाग से मिस नहीं हुआ होगा। सर्जियो पेरेज कहां से बिलोंग करते थे, फटाफट जो है कमेंट बॉक्स में लिखकर बता देना है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, which bank has launch the Lens lending solution to spend up or speed up and maintain accuracy of online loan processing and sanctioning of credit proposals. Online ऋण प्रसंस्करण और ऋण प्रस्तावों की मंजूरी की सटीकता को तेज करने के लिए और बनाए रखने के लिए किस बैंक ने लेंस द लेंडिंग सोल्यूशन नाम का एक जो है प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है?
जल्दी से बता दो। तो लेंस नाम का, द लेंडिंग सोल्यूशन नाम का जो है एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है किस बैंक के द्वारा कि ऑनलाइन लोन प्रोसेसिंग को आसान बनाना है, आसानी से क्रेडिट प्रपोजल को सैंक्शनिंग मिल पाए, स्पीड अप हो पाए ये पूरा का पूरा लोन प्रोसेसिंग का प्रोसेस। तो लेंस द लेंडिंग सोल्यूशन नाम का जो है प्रोग्राम, या अगर हम बात करें तो एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है किस बैंक के द्वारा? बहुत बढ़िया, मेक्सिको को बिलोंग करते थे, वेरी गुड। किस बैंक के द्वारा जो है शुरू किया गया था? हमने पहले किया है ये, काफी पहले। पंजाब नेशनल बैंक ने जो है फाइनली इसकी शुरुआत कर दी गई है, उस समय घोषणा की गई थी और अब जो है लेंस द लेंडिंग सोल्यूशन नाम का जो है प्लेटफॉर्म स्टार्ट कर दिया है किसने? पंजाब नेशनल बैंक ने। पंजाब नेशनल बैंक का हेडक्वार्टर भाई कहां पर है? न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। पंजाब नेशनल बैंक जो है सबसे पहला ऐसा भारतीय बैंक रहा है जो इंडियन कैपिटल के साथ, भारतीय पूंजी के साथ बनाया गया था 1894 में, जिसके फाउंडर स्थापक कौन कहे जाते हैं? स्थापक कौन कहे जाते हैं भाई? लाला लाजपत राय जी जो है स्थापक कहे जाते हैं पंजाब नेशनल बैंक के, जिन्हें पंजाब केसरी के तौर पर भी जाना जाता है भाई। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, how much amount has been approved by Asian Development Bank for Bengaluru smart efficient power distribution project to modernise the power distribution system in the city. ADB द्वारा Bengaluru smart energy efficient project के लिए कितना पैसा दिया गया है? तो ये हम कर चुके हैं, बता दो जल्दी से कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने Bengaluru smart energy efficient power distribution project के लिए कितना जो है राशि स्वीकृत की है ताकि बेंगलुरु की बिजली वितरण प्रणाली को आधुनिक बनाया जा सके और उसे अपग्रेड किया जा सके। तो बिल्कुल जो है आंसर आने लग गए हैं, बहुत बढ़िया, यस बहुत बढ़िया। कितना था भाई? 190 मिलियन यूएस डॉलर था और मेघालय के लिए कितना था? 132.8 यूएस मिलियन डॉलर था, ठीक है ना। मेघालय के लिए 132.8 मिलियन यूएस डॉलर था और बेंगलुरु के लिए कितना है? 180 यूएस मिलियन डॉलर है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, name the first Indian player who has recently won the Formula 2 Grand Prix at the 2020 Sakhir Grand Prix. उस भारतीय खिलाड़ी का नाम बताइए जिन्होंने हाल ही में फॉर्मूला 2 साखिर ग्रैंड प्री जो है वो जीता है। तो इंडियन प्लेयर कौन से रहे जिन्होंने फॉर्मूला 2 जो है साखिर ग्रैंड प्री जीता है? तो बिल्कुल आंसर आने लग गया है, मैं देख रही हूँ कौन है, ए जहान दारूवाला जो है उन्होंने जो है फॉर्मूला 2 ग्रैंड प्री जीता है साखिर ग्रैंड प्री का, ठीक है। और सर्जियो पेरेज ने फॉर्मूला 1 जीता था। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Pakistan was scheduled to host the Asia Cup in 2020, but the tournament was postponed due to COVID-19. Now the country has earned the hosting right for the game in which year? पूछा गया है कि पाकिस्तान 2020 का एशिया कप जो है होस्ट करने वाला था, जो कोविड की वजह से, कोरोना की वजह से पोस्टपोन्ड हो गया। अब जो है पाकिस्तान कौन से वर्ष का एशिया कप जो है होल्ड करेगा? तो ऑप्शन है आपके पास 2023 का, 22 का, 24 का कि 25 का। तो भाई बहुत बढ़िया आंसर आ गए, कौन से जो है ईयर का वो करेगा? 2022 का। तो पाकिस्तान अब 2022 का एशिया कप होस्ट करेगा और 2021 का कौन करेगा? श्रीलंका होस्ट करेगा। 2018 का यूएई में हुआ था, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में हुआ था। फटाफट सेशन को क्या करते जाना है भाई, शेयर भी करते जाना है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर।
Who among the following is the author of the book titled The Patient Assassin, A True Tale of Massacre, Revenge and the Raj that has won the Pen Hassel Tiltman Prize 2020? निम्नलिखित में से कौन उस पुस्तक के लेखक है जिसका नाम है The Patient Assassin, A True Tale of Massacre, Revenge and the Raj, जिसे जो है पेन हेसल टिल्टमैन पुरस्कार दिया गया है। तो ये बुक जो है किसके द्वारा लिखी गई है? The Patient Assassin, A True Tale of Massacre. तो ये बुक जो है किसके द्वारा लिखी गई है जिसे हाल ही में पेन हेसल टिल्टमैन पुरस्कार जो है उससे नवाजा गया है? तो भाई ये बुक लिखी है किसने? अनीता आनंद की ये बुक है, ध्यान रखना, ठीक है ना। तो ब्रिटिश इंडियन जर्नलिस्ट और ऑथर जो है अनीता आनंद, इनकी ये बुक है द पेशेंट असैसिन, जो पूरी तरीके से बेस्ड है किस पर, किसके बारे में ये बुक है? 1919 का जो जलियांवाला बाग हत्याकांड है, जलियांवाला बाग मैसेकर है अमृतसर का, उस पर जो है ये बुक लिखी गई है, जिसके लिए इन्हें पेन हेसेल टिल्टमैन पुरस्कार से भी नवाजा गया है 2020 के, ठीक है। तो किसकी बुक है ध्यान रखना, the patient assassin Anita Anand की बुक है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन, भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड, जल्दी जल्दी सेशन को क्या करते जाना है, शेयर करते जाना है। तो जलियांवाला नरसंहार पर जो है ये बुक बनी है 1919 के, ठीक है ना। तो किस तरीके से वहां पर जो है एक यंग मैन जो है उसे पकड़ लिया गया था, उसकी स्टोरी के बारे में बताया गया है। तो इन्हें जो है यूके का पेन हेसेल टिल्टमैन पुरस्कार भी दिया गया है इसी बुक के लिए। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, National Backward Class Commission and Development Corporation and National Scheduled Caste Finance and Development Corporation, ये दोनों जो काम करते हैं Ministry of Social Justice and Empowerment के अंदर, इन्होंने एक मेमोरेंडम ऑफ अग्रीमेंट साइन किया है किस बैंक के साथ, कौन सी योजना के लिए? वंचित इकाई समूह और वर्गों की आर्थिक सहायता योजना के लिए। तो National Backward Class Finance Commission और नेशनल शेड्यूल कास्ट कमीशन तो सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट मतलब सशक्तिकरण मंत्रालय के अंदर काम करता है। इन्होंने एक MOA memorandum of understanding sign किया है किस बैंक के साथ, कौन सी योजना के लिए? वंचित इकाई समूह और वर्गों की आर्थिक सहायता योजना के लिए। तो कौन से बैंक के साथ जो है अग्रीमेंट साइन हुआ है, तो ध्यान रखना कौन सा बैंक है, पंजाब नेशनल बैंक। अभी हमने किसके बारे में बात की थी, लेंड सोल्यूशन के बारे में बात की थी, लेंडिंग सोल्यूशन वो भी किसका था, पंजाब नेशनल बैंक का। तो पहली बात तो ये जो विश्वास योजना है ना, इसका फुल फॉर्म ध्यान रखना। फुल फॉर्म क्या है, वंचित इकाई समूह और वर्गों की आर्थिक सहायता। वंचित इकाई समूह और वर्गों की आर्थिक सहायता। इस योजना के तहत जो है सरकार ओबीसी मतलब अदर बैकवर्ड कास्ट और एससी के जो एंटरप्राइजेस और एंटरप्रेन्योर है उनकी जो है मदद करती है ताकि उनका जो है ऋण, ठीक है, ब्याज जो है उसे क्या कर सके, कम कर सके। तो इंटरेस्ट बर्डन को कम करने के लिए इस योजना की शुरुआत की जाती है। तो पंजाब नेशनल बैंक जो है हेल्प कर रहा है नेशनल बैकवर्ड क्लास और National Schedule Caste Finance and Development Corporation का पूरी तरीके से। अब इस योजना के तहत जो है अदर बैकवर्ड कास्ट ओबीसी और एससी और एससी शेड्यूल कास्ट जो है इनके जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स है, स्वयंसेवी संस्थाएं हैं, अगर वो ओबीसी और एससी से रिलेटेड हैं और अगर वो कोई नया उद्योग खोल रही हैं तो 4 लाख रुपए तक का लोन जो है दिया जाता है। और कोई व्यक्ति विशेष इंडिविजुअल जो ओबीसी है, एससी है, वो कोई उद्योग खोल रहा है तो उसे 2 लाख तक का ऋण जो है दिया जाता है बैंकों के थ्रू। और इस योजना के तहत इंटरेस्ट सबवेंशन मिलता है, मतलब टैक्स में जो है अगर हम बात करें, सॉरी इंटरेस्ट में जो है ब्याज में जो है वो क्या दी जाती है, छूट दी जाती है, इंटरेस्ट सबवेंशन मिलता है, बेनिफिट मिलता है 5% इंटरेस्ट सबवेंशन का, ठीक है ना। कौन सी योजना के थ्रू? विश्वास योजना के थ्रू। तो ये ओबीसी और एससी के लिए है जो गवर्नमेंट ऑफ जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एम्पावरमेंट मिनिस्ट्री, सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट मिनिस्ट्री चला रही है, किसके साथ मिलकर? पंजाब नेशनल बैंक के साथ मिलकर। नेक्स्ट आ रहा अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, अंकटैड का इन्वेस्टमेंट प्रमोशन अवार्ड किसने जीता है? Who has won the UNCTAD Investment Promotion Award 2020? UNCTAD क्या है? United Nation Conference on Trade and Development, United Nation Conference and Trade and Development. तो अंकटैड ने इन्वेस्टमेंट प्रमोशन अवार्ड की घोषणा कर दी है 2020 में, जिसमें निवेश प्रोत्साहन दिया गया है कि कौन सी ऐसी कंट्री है जो सबसे ज्यादा निवेश को प्रोत्साहन दे रही है, और वो इंडिया है। और इंडिया की किस एजेंसी ने इस अवार्ड को जीता है? भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, किसने जीता है? इन्वेस्ट इंडिया ने। किसने जीता है? इन्वेस्ट इंडिया ने। तो मोदी जी के बारे में अगर हम बात करें, पीयूष गोयल जी के बारे में अगर हम बात करें, तो दोनों ने ट्वीट कर कर जो है इन्वेस्ट इंडिया को बहुत बहुत बधाइयां दी हैं अंकटैड का इन्वेस्टमेंट प्रमोशन अवार्ड जीतने के लिए, ठीक है। अगर हम बात करें इस पूरी न्यूज के बारे में तो ध्यान रखना, UNCTAD United Nation Conference on Trade and Development जो यूएन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, ये हर साल जो है एक अवार्ड की घोषणा करती है, इन्वेस्टमेंट प्रमोशन अवार्ड की घोषणा करती है कि कितना ज्यादा जो है निवेश को प्रमोट किया जा रहा है किस कंट्री के द्वारा। तो इस बार जो है ये अवार्ड जीता है इन्वेस्ट इंडिया ने, ठीक है। और इन्वेस्ट इंडिया की बात करें तो एक नेशनल इन्वेस्टमेंट प्रमोशन और फैसिलिटेशन एजेंसी है जो हमारे देश में काम करती है, जो इन्वेस्टर्स निवेशकों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। यहीं पर जो है वो आते हैं और अपना जो है निवेश करते हैं। 2009 में इसे बनाया गया था, Ministry of Commerce and Industry के अंडर ये काम करती है। UNCTAD United Nation Conference and Trade and Development, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? जेनेवा में है। तो वर्चुअल अवार्ड सेरेमनी के थ्रू जो है इन्वेस्ट इंडिया को इस अवार्ड से नवाजा गया है। और क्या ध्यान रखना है कि इन्वेस्ट इंडिया जो है इसके एमडी और सीईओ का नाम क्या है? दीपक बागला जी हैं। कौन है? दीपक बागला जी हैं, जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर के आत्मनिर्भर भारत वाले मिशन की भी बहुत तारीफ करते हुए इस अवार्ड को स्वीकृत किया है, मतलब इस अवार्ड को अपनाया है। तो इन्वेस्ट इंडिया ने अंकटैड का इन्वेस्टमेंट प्रमोशन अवार्ड 2020 जीत लिया है। नेक्स्ट आ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, Minority Rights Day in India is celebrated on which date? अल्पसंख्यक अधिकार दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो हम क्विक रिवीजन भी कर रहे हैं। लास्ट जो है रात में भी मैंने ये क्वेश्चन कराया था, जल्दी से आंसर बता दो। माइनॉरिटी राइट्स डे अल्पसंख्यक अधिकार दिवस जो है कब मनाया जाता है?
<clears throat> जल्दी से बता दो माइनॉरिटी राइट्स डे जो है कब सेलिब्रेट किया जाता है, अल्पसंख्यक अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 18 दिसंबर, फिफ्थ ऑफ सितंबर, 28 अप्रैल या फिर 19 अप्रैल। तो बिल्कुल अल्पसंख्यक मंत्रालय किसके पास है? मुख्तार अब्बास नकवी जी के पास है। और माइनॉरिटी राइट्स डे कब मनाया जाता है? 18 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाएगा, 18 दिसंबर को मनाया जाएगा माइनॉरिटी राइट्स डे। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, which country has won the international king Bhumibol world soil day award 2020 by food and agriculture organisation? खाद्य और कृषि संगठन एफएओ द्वारा किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय राजा भूमिबोल विश्व मृदा पुरस्कार जो है 2020 का जीता है? तो भाई वो कौन सी कंट्री ने जीता है international king Bhumibol world soil award? और वो जीता है किसने? इंडिया ने। और इंडिया की कौन सी ऑर्गेनाइजेशन थी? Indian council of agriculture research new Delhi, जिसे international king Bhumibol world soil award जो है उससे नवाजा गया है। किसके द्वारा? एफएओ के द्वारा, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो बैंकॉक थाईलैंड में जनवरी 2021 में ये अवार्ड जो है ये लेने के लिए पहुंचेंगे Indian council of agriculture research के मेंबर्स। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, Avnish Khosla appointed as the new CMO chief marketing officer of which company? Avnish Khosla को किस कंपनी का नया सीएमओ मुख्य विपणन अधिकारी नियुक्त किया गया है? तो चीफ मार्केटिंग ऑफिसर बनाया गया है अवनीश खोसला जी को। आप जो है स्क्रीन पर इमेज देख ही पा रहे हो। और किसका बनाया गया है इन्हें? भाई वोडाफोन आइडिया वी जो निकल कर आया। अगर हम बात करें 2020 की, अगर मैं बात करूं तो वोडाफोन और आइडिया जो है इसका मर्जर हुआ और वी निकल कर आया, वोडाफोन आइडिया समूह एक बन गया, जिसकी टैगलाइन क्या है? टुगेदर फॉर टुमारो। तो इसके नए चीफ मार्केटिंग ऑफिसर जो है अवनीश खोसला जी को बना दिया गया है। कविता नायर जो पहले थी उन्होंने क्या कर दिया है? क्विट कर दिया है कविता नायर ने, और नए बने हैं चीफ मार्केटिंग ऑफिसर वी के अवनीश खोसला। अगर हम बात करें तो जो है अवनीश खोसला जी को सीएमओ बनाया गया, चीफ मार्केटिंग ऑफिसर बनाया गया, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। और जो है क्विट किसने किया है? कविता नायर ने जो है क्विट किया है, ठीक है ना। तो वोडाफोन आइडिया वी जो है एक नया ब्रांड निकल कर आया था, जिसकी टैगलाइन इंपॉर्टेंट रहेगी टुगेदर फॉर टुमारो। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, Indian origin Anil Soni appointed as the CEO of which foundation organisation? भारतीय मूल के अनिल सोनी को किस फाउंडेशन या संगठन के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो भारतीय जो है बहुत नाम रोशन कर रहे हैं। अनिल सोनी को सीईओ बनाया गया है किस ऑर्गेनाइजेशन का? ऑप्शन है अंकटैड, आईएमएफ, एडीबी या फिर डब्ल्यूएचओ। तो बिल्कुल जो है सब लोग सही आंसर दे रहे हैं भाई, किसका बनाया गया है? डब्ल्यूएचओ फाउंडेशन का, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन फाउंडेशन का जो है नया सीईओ बनाया गया है किसे? अनिल सोनी जी को। अगर हम बात करें तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, जिसने अनिल सोनी जी को जो है अपना नया सीईओ नियुक्त किया गया है। उसका एक डब्ल्यूएचओ फाउंडेशन चलता है जिसमें यह कहा गया है डब्ल्यूएचओ के डायरेक्टर जनरल के द्वारा, जिनका नाम क्या है? टेड्रोस एडनम, जो बहुत जो है क्रिटिसिज्म सहा है जिन्होंने कोविड की वजह से, ये कहा है कि अनिल सोनी जी ने जो है बहुत सर्विसेज प्रोवाइड की है, एचआईवी एड्स में हेल्प किया है। इसके अलावा जो है डब्ल्यू एच ओ के इन्फेक्शियस डिसीजेस में बहुत सारी जो है रिसर्च में मदद की है, जिस वजह से उन्हें डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का नया सीईओ नियुक्त किया गया है। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है भाई? जेनेवा स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। डब्ल्यू एच ओ बना कब था? सेवेंथ अप्रैल 1948 में बना था। सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस भी मनाया जाता है, वर्ल्ड हेल्थ डे भी मनाया जाता है। और डब्ल्यू एच ओ के वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल कौन है? टेड्रोस एडनम है। कौन है? टेड्रोस एडनम है, जो बिलोंग करते हैं कहाँ से? इथोपिया से बिलोंग करते हैं। जो बिलोंग करते हैं कहाँ से? इथोपिया से। और इथोपिया की कैपिटल क्या है? आडिस अबाबा है। इथोपिया की कैपिटल क्या है भाई? आडिस अबाबा है। नेक्स्ट आ रहा नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आप स्क्रीन पर देख रहे हो किसे? अनिल सोनी जी को देख पा रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Health Ministry develops mobile app for real-time monitoring of COVID-19 vaccine. What is the name of the app? स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोविड उन्नीस टीकाकरण की वास्तविक समय की निगरानी के लिए एक मोबाइल ऐप विकसित किया है। ऐप का नाम क्या है? तो हेल्थ मिनिस्ट्री ने कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशन के लिए भाई एक नया जो है मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च कर दिया है। अब जो कोविड नाइनटीन की वैक्सीन है वो क्या की जाने वाली है? डिस्ट्रीब्यूट की जाने वाली है। तो कैसे कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होगा? जैसे कि आपको पता है कि कोरोना वॉरियर्स जो रहेंगे उन्हें पहले दी जाएगी वैक्सीनेशन, ठीक है ना। तो कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशन की जो है पूरी मॉनिटरिंग अब की जाएगी कि किसे मिला है, कौन कैसे अप्लाई कर सकता है वैक्सीन के लिए। उसके लिए एक नया ऐप बना लिया है। अभी तक तो आरोग्य सेतु ऐप या सुरक्षा कवच की बात हो रही थी, लेकिन अब जो वैक्सीन का डिस्ट्रीब्यूशन चालू हो जाएगा तो जो है कौन सा ऐप डिजाइन कर लिया, तो कौन सा बना लिया भाई? कोविन नाम का ऐप। कौन सा ऐप बना लिया है? कोविन नाम का ऐप जो है, तो आप स्क्रीन पर देख रहे हो कोविन नाम का एक डिजिटल प्लेटफॉर्म, एक एप्लीकेशन जो है वो बना लिया है। किसके द्वारा? हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा। इस पर जो है और इंफॉर्मेशन दी गई है। यूनियन हेल्थ सेक्रेटरी जो है, यूनियन हेल्थ सेक्रेटरी जो है राजेश भूषण, उन्होंने कहा है कि ये जो कोविन ऐप है ये मॉनिटर करेगा कि वैक्सीनेशन प्रोसेस जो है वो लोगों तक कैसे पहुंचेगी, ठीक है ना। अब ये जो कोविन ऐप रहेगा ये फ्री में हम डाउनलोड कर पाएंगे और ये रिकॉर्ड करेगा वैक्सीन का डेटा कि किस किस तक जो है दवाइयां पहुंचाई जा चुकी हैं। वैक्सीन का डेटा जो है पूरी तरीके से अपने में स्टोर करेगा, रजिस्टर करेगा। ये पांच मॉड्यूल पर काम करने वाला कोविन ऐप रहेगा। एक एडमिनिस्ट्रेटर मॉड्यूल रहेगा, रजिस्ट्रेशन मॉड्यूल रहेगा, वैक्सीन मॉड्यूल रहेगा, बेनिफिशियरी एक्नॉलेजमेंट और रिपोर्ट मॉड्यूल रहेगा। मतलब आप अपने आप को रजिस्टर कर पाओगे, फिर जो है आप वैक्सीन के लिए अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद जो है वैक्सीन आप तक पहुंचेगी, उसका एक्नॉलेजमेंट देना पड़ेगा आपको, जो है उसके बाद अपनी रिपोर्ट बतानी पड़ेगी। तो ये वैक्सीन जो है अब ये कैसे कैसे प्रोसेस होकर लोगों तक पहुंचेगी, उसके लिए एक नया ऐप बना दिया गया है। कौन सा ऐप? कोविन नाम का ऐप बना दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर।
RBI cancels licence of Karad Janta Sahakari Bank which was located in. RBI ने करड़ जनता सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है जो कहां पर स्थित था। तो नाम से ही आप समझ पा रहे होंगे कि आरबीआई ने हाल ही में जो है करड़ जनता सहकारी बैंक, जो एक कोऑपरेटिव बैंक था, सहकारी बैंक था, उसका लाइसेंस रद्द किया है क्योंकि वो जो है डिपॉजिट ज्यादा जो है वो गेन नहीं कर पा रहा था, लोगों का कॉन्फिडेंस गेन नहीं कर पा रहा था। इसके अलावा उसका कैपिटल एडिक्वेसी नहीं था, पूंजी पर्याप्तता नहीं थी उसके पास, लॉस में जाने के पूरे चांसेस थे, बैंकरप्ट होने के चांसेस थे, जिस वजह से करड़ जनता सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द किया है आरबीआई ने। कहाँ का? महाराष्ट्र का। कहाँ का था? महाराष्ट्र का। तो आरबीआई ने जो है ट्यूसडे को लाइसेंस कैंसिल कर दिया है करड़ जनता सहकारी बैंक का, जो करड़ महाराष्ट्र में लोकेटेड था, ये कहकर कि इसका अर्निंग प्रोस्पेक्टस नहीं है और एडिक्वेट कैपिटल नहीं है, इसके पास पर्याप्त पूंजी नहीं है। और ये कहा गया है कि जो डिपॉजिटर्स हैं, मतलब जिनका पैसा जमा होगा, ठीक है, उन्हें जो है डीआईसीजीसी की तरफ से क्या मिल जाएगा, इंश्योरेंस दे दिया जाएगा, उन्हें जो है उनका पैसा लौटा दिया जाएगा, ठीक है। तो डीआईसीजीसी की अगर हम बात करें तो ये एक आरबीआई की सहायक कंपनी है, सब्सिडरी है, जो बैंकों को इंश्योरेंस देने का काम करती है इन केसेस में। फुल फॉर्म क्या है? Deposit insurance and credit guarantee corporation of India, ठीक है, जो इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है बैंक्स को, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? मुंबई में है, और जिसके चेयरमैन है माइकल डी पात्रा जी। माइकल पात्रा जी जो आरबीआई के कौन भी है? डिप्टी गवर्नर हैं, वो जो है डीआईसीजीसी के क्या है? चेयरमैन है। तो आरबीआई की चार सब्सिडरीज देश में काम करती हैं, आरबीआई की चार सहायक कंपनी है, ध्यान रखना, चार सब्सिडरीज हैं, जिसमें से एक है DICGC, deposit insurance and credit guarantee corporation, दूसरी है बीआरबीएनएमपीएल, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड, तीसरी है ReBIT reserve bank information technology, और चौथी है IFTS Indian financial technology and allied services. तो ये चारों के चारों आरबीआई की सहायक कंपनी है जो कहीं ना कहीं अलग अलग फील्ड्स में मदद करती हैं बैंक्स की, जिसमें से डीआईसीजीसी बैंकों को इंश्योरेंस देती है। तो जैसे कि करड़ जनता सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द किया गया है, तो अब इंश्योरेंस कौन देगा? भाई कस्टमर का पैसा तो होगा, वो तो अपना पैसा मांगेगा, कौन देगा? डीआईसीजीसी। डीआईसीजीसी मैक्सिमम कितने लाख तक का इंश्योरेंस देता है भाई? मैक्स टू मैक्स पांच लाख तक का इंश्योरेंस देता है। कितना देता है? मैक्स टू मैक्स पांच लाख तक का इंश्योरेंस देता है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, वर्ल्ड टूरिज्म डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? विश्व पर्यटक दिवस जो है कब मनाया जाता है? जल्दी से बता दो। वर्ल्ड टूरिज्म डे जो है कब सेलिब्रेट किया जाता है? विश्व पर्यटक दिवस कब मनाया जाता है? तो बिल्कुल आंसर आने लग गया, मैं देख रही हूँ। और कब मनाया जाता है भाई विश्व पर्यटक दिवस, world tourism day? Twenty seventh of September को मनाया जाता है। और एक बात ध्यान रखना, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन जो है, ठीक है, डब्ल्यूटीओ, मैं ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बात नहीं कर रही हूँ, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन जो है, जो यूएन के अंदर काम करती है, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है भाई? मैड्रिड स्पेन में है। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? मैड्रिड स्पेन में है वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का।
और अगर हम बात करें वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की, ठीक है ना, जो विश्व व्यापार संगठन है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, ध्यान रखना। तो जब भी वो डब्ल्यूटीओ का क्वेश्चन देते हैं तो फुल फॉर्म लिख कर देते हैं कि वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर बताओ या वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर बताओ, क्योंकि दोनों जो है, है तो डब्ल्यूटीओ, लेकिन दोनों का काम बहुत अलग अलग है। एक वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन है जो पर्यटक को देखती है और एक वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है जो व्यापार को देखने का काम करती है, ठीक है। नेक्स्ट आ रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सरिस्का टाइगर रिजर्व कहां पर लोकेटेड है? सरिस्का टाइगर रिजर्व जो है किस भारतीय राज्य में स्थित है? जल्दी से बता दो भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं बार बार इसलिए करा रही हूँ क्योंकि क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। सरिस्का टाइगर रिजर्व तो गलत करके वेस्ट बंगाल मत कराना, वेस्ट बंगाल में बक्सा और सुंदरबन टाइगर रिजर्व है। सरिस्का टाइगर रिजर्व कहां पर लोकेटेड है? राजस्थान में लोकेटेड है, जहां पे केवलादेव नेशनल पार्क भी लोकेटेड था, जो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में घोषित है। तो सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ का है भाई? राजस्थान का है सरिस्का टाइगर रिजर्व। नेक्स्ट आ रहा अगला question, international civil aviation organisation का मुख्यालय कहां पर स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन का मुख्यालय कहां पर स्थित है? इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात की गई है। बहुत बढ़िया Navneet sir, Vicky sir, okay, Chhaviram Yadav, Radhe sir, Sharad sir, very good, बहुत बढ़िया, Bhim sir very good, Raju sir, Moni Rathore जुड़े हुए हैं हमारे साथ, शिवानी मैम बहुत बढ़िया, स्मृति मैम, ठीक है ना। जितने भी लोग हैं भाई 260 लोग हैं, जल्दी से आंसर बता दो। इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है? दीपक सर फटाफट बताओ, गौतम सर, प्रज्वल सर जल्दी से बता दो, दिनेश सर <clears throat> फटाफट बताओ, प्रिया मैम, दीपक सर जल्दी से बता दो, Akanksha ma'am. International civil aviation organisation का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है भाई? बहुत बढ़िया आंसर आ गया संगीता मैम का, कहां पर लोकेटेड है? मॉन्ट्रियल कनाडा में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? मॉन्ट्रियल कनाडा में लोकेटेड है, ध्यान रखना। अच्छा, वियना ऑस्ट्रिया में एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर है, कौन सी है? ओपेक है, ठीक है। ओपेक क्या है? Organisation for petroleum exporting countries है, जबकि वियना जो है इसकी मेंबर नहीं है, लेकिन तब भी जो है ओपेक का हेडक्वार्टर कहां पर है? वियना ऑस्ट्रेलिया में है। ये क्या है? Organisation for petroleum exporting countries है। इसके अलावा रोम इटली में किस किस का होता है? जितनी भी फूड एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, मतलब food and agriculture organisation, international fund for agriculture development, world food programme जिसे 2020 का नोबेल पीस पुरस्कार, ये सब कहां पर है? रोम इटली में। इसके अलावा पेरिस फ्रांस में क्या है भाई? यूनेस्को है, United Nation Educational Scientific Cultural Organisation. इसके अलावा सबसे रईस देशों का समूह जिसका एचडीआई ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स मानव विकास सूचकांक बहुत ज्यादा है, कौन सी कंट्रीज भाई? ओईसीडी कंट्रीज, उसका भी अमीरों वाले शहर में ये हेडक्वार्टर। ओईसीडी क्या है? Organisation for economic cooperation and development, इसका हेडक्वार्टर भी कहां पर है? पेरिस फ्रांस में। इसके अलावा इंटरपोल, इंटरनेशनल पुलिस, ठीक है ना। इंटरपोल का हेडक्वार्टर भी फ्रांस में है, लेकिन कहां पर है? लियोन फ्रांस में है। कहां पर लोकेटेड है भाई? लियोन फ्रांस में लोकेटेड है। तो कुछ कुछ ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो इंपॉर्टेंट रहेंगी, इसलिए जो है ऑप्शन में ऐसे हेडक्वार्टर्स मेंशन कर दिए थे जिससे हम जो है थोड़ा और डिस्कशन कर पाए। यस, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, which bank launches I mobile pay app that offers payment and banking services to customers of any bank? किस बैंक ने आई मोबाइल पे ऐप लॉन्च किया था जो किसी भी बैंक के ग्राहकों को भुगतान और बैंकिंग सेवाएं प्रदान करता है? तो आई मोबाइल पे ऐप की शुरुआत जो है लॉन्चिंग कर दी गई है। ये ऐप किसने बनाया है भाई? आईसीआईसीआई बैंक का ऐप है। किसका है? आईसीआईसीआई बैंक का है। तो आईसीआईसीआई बैंक का फुल फॉर्म क्या है? Industrial credit and investment corporation of India, headquarter Mumbai में लोकेटेड है। अगर मैं बात करूं आईसीआईसीआई बैंक की तो याद क्या रखना था कि आईसीआईसीआई बैंक सबसे पहला ऐसा बैंक रहा जिसने देश में इंटरनेट बैंकिंग की भी शुरुआत की थी। तो आई से आईसीआईसीआई और आई से क्या याद रखना, इंटरनेट बैंकिंग की शुरुआत भी किसने की थी देश में? सबसे पहले आईसीआईसीआई बैंक ने ही की थी। और आई मोबाइल ऐप की शुरुआत भी किसने की है? आईसीआईसीआई बैंक ने ही की है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Morarji Desai National Institute of Yoga is located in. Morarji Desai राष्ट्रीय योगा संस्थान कहां पर स्थित है? तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ योगा जो मोरारजी देसाई के नाम पर है उसने ये कहा है कि वर्चुअल प्रोग्राम चलाएगा दूरदर्शन के थ्रू योगा पर और सर्टिफिकेशन कोर्सेज भी दिए जाएंगे इस पर। तो Morarji Desai National Institute of Yoga कहां पर लोकेटेड है? तो कहां पर लोकेटेड है? न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है भाई? न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। आज जो है स्टैटिक जीके में हमें बात करनी है इंटरनेशनल बाउंड्री लाइंस की, ठीक है ना। तो इंटरनेशनल बाउंड्री लाइंस होती हैं, अंतरराष्ट्रीय जो बाउंड्री लाइंस होती हैं, सीमाएं रेखाएं होती हैं कंट्रीज के बीच में, उसमें से आपको पता है कि एक क्वेश्चन जो है वो बनाया ही जाता है। तो हम चार चार पांच पांच करके जो है इंटरनेशनल बाउंड्री लाइंस कर लेंगे कंट्रीज के बीच में कौन कौन सी है। सबसे पहले सेवनटीन्थ पैरेलल, सबसे पहले कौन सी पैरेलल? सेवनटीन्थ पैरेलल। ये जो है बाउंड्री लाइन है, सीमा रेखा है किस किस के बीच में? नॉर्थ वियतनाम और साउथ वियतनाम के बीच में, ठीक है ना। नॉर्थ वियतनाम और साउथ वियतनाम के बीच में थी। अगर मैं बात करूं वियतनाम की तो जल्दी से बता दो वियतनाम की कैपिटल क्या है भाई? वियतनाम की कैपिटल क्या है? हनोई है। और करेंसी क्या है वियतनाम की? डोंग है। करेंसी क्या है? वियतनामीज डोंग है। Twenty fourth parallel, twenty fourth parallel जो है ये बाउंड्री लाइन सीमा रेखा इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, जिसे इंडिया रिकॉग्नाइज नहीं करता, इंडिया नहीं मानता, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन जो है कई बार पूछा जाता है। ट्वेंटी सिक्स्थ पैरेलल जो है ये जो है एक बाउंड्री लाइन है, सीमा रेखा है अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और साउथ अमेरिका के बीच में। थर्टी एट पैरेलल की बात करें तो थर्टी एट पैरेलल ये एक बाउंड्री लाइन है इक्वेटर और किसके बीच में भाई? नॉर्थ पोल के बीच में, ठीक है। तो इंटरनेशनल बाउंड्री लाइन से क्वेश्चंस आते ही आते हैं, ये आपको पता है। अंतरराष्ट्रीय सीमा और रेखाएं से क्वेश्चन आते हैं, तो हम दो दो तीन तीन करके जो है बाउंड्री लाइंस कर लेंगे, फिर इस पे क्या करते जाएंगे, एमसीक्यूज करते जाएंगे, जिससे क्या होता जाए, हमारा रिविजन भी होता जाए, ठीक है ना। तो आज जो है स्टैटिक जीके वाले पोर्शन में हमने चार जो है इंपॉर्टेंट बाउंड्री लाइन सीमा रेखाओं के बारे में क्या की है, बातचीत की है। और जिन्होंने सीटी चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सीटी चैनल को भाई सब्सक्राइब कर देना है आज के सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you very much to all of you. जितने भी नए कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए थे सुबह से, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जाते जाते सेशन को लाइक करते जाइएगा। तब तक के लिए बढ़िया से पढ़ाई करते रहिएगा, मस्त रहिएगा, खुश रहिएगा। अब मिलेंगे रात में कितने बजे? 12 बजे अपने 12 क्वेश्चंस के साथ। और जिन्होंने वो 12 क्वेश्चंस नहीं देखे होंगे, भाई कुछ क्वेश्चंस मैंने अभी रिवाइज करा दिए हैं, कुछ न्यूज अभी रिवाइज हो गए, कुछ जो है क्वेश्चंस अलग से भी थे, तो बिल्कुल उसे भी क्या कर लेना दीजिएगा, 5-10 मिनट में एक बार जो है ओवरव्यू कर लीजिएगा। Thank you very much to all of you. सब लोग अपना ध्यान रखना, अपने अपने परिवार का ध्यान रखना, सुरक्षित रहना। Bye bye guys, take care, have a nice.